हाई फ्रेंग्स रे कृष्णा ये मेरा सवभाग्या है कि आप जैसे एक्टिव संगीत प्रेमी मेरे इस चैनल को देखते रहते हैं और कमेंट्स भी भेजते हैं तारीफ करते हैं कुछ गलतिया भी बताते हैं कुछ सजेशन्स भी करते हैं और आपके इस इंटरेक्शन की बहुत ही पॉपिलर हुआ है रोज कहीं सारे संगीत प्रेमी इस चैनल के साथ जुड़ रहे हैं आपने दी हुई हर एक आइडिया पर मैं अमल करूंगा ही ऐसा नहीं हो सकता अभी फिलाल मेरे एक यूट्यूब फैन ने जो आइडिया दी है उस पे मैं जरूर अमल उन्होंने यह सजेस्ट किया है कि मैं हर रोज एक वीडियो अपलोड करूं जिसमें मैं हार्मोनियम पे कोई गीत बजाओंगा स्कैलिटन धाचे में याने रा गाना और उसे आप सब संगीत प्रेमियों को पहचानना है कि यह गीत कौन सा बजरा है तो लीजे आज से ही जैसे ही दूसरे संगीत प्रेमियों के इंटरेस्ट के लिए कमेंट्स में आप लिख सकते हो यह गाना किस पिचर का है वो पिचर कब रिलीज हुई थी यह गाना किस पे चितरित किया गया है इसके सिंगर्स कौन है म्यूजिक डिरेक्टर कौन है लिरिक्स कौन है यह सारी जानकारिया कमेंट्स में लिखोगे तो औरों को इसमें जरूर दिल्चस्पी रहेगी और खास करके कोई दिल्चस्प बात इस गाने के बारे में आपको अगर मालूम हो तो वो भी आप कमेंट्स में शेयर कर सकते हो पिछले साथ दिनों से ये गाने बजाकर पहचानने की scale याने उस गाने की original पट्टी जहां पे हैं वो पट्टी की समझ करा दू और उस गीत में कौन से कौन से स्वर लगे हैं ये बता दू उतना बताने से भी उनको बहुत बहुत फायदा होगा वो इस गीत के बोल कहां बजे हुए हैं वो ढूलने की कोशिश करेंगे ये सजेशन बहुत ही बढ़िया सजेशन है यूसफुल है और इसलिए आज के इस वीडियो से मैं हर गीत जो अपलोड करूँगा उसका original scale उसकी original पट्टी मैं बजा कर बताऊँगा all the best friends ऐसे सजेशन देते रहिए constructive suggestions पे जरूर अमल होगा ह्लाईटी मैं बजान बाईटी मैं, बाईटी मैं बाईटी मैं, बाईटी मैं जरू अमल रहिए अजय वैंदान। इस गाने की पट्टी है सफेद पांट याने जी इसको सा समझ कर यहां से सारे शुद्ध स्वर बजाएंगे इस गाने में सारे शुद्ध स्वर लगे हुए हैं इस गाने में खर्ज के भी तीन स्वर लगे हैं अब आप धूनने की कोशिश कीजिए मैंने आपको बता दिया है यह सफेद पांच याने के जी मेजर जी मेजर याने जी से सारे शुद्ध स्वर यह बजा लीजिए इन ही स्वरों पे यह गाने के फ्रीक्वेंसी चुपी इस वीडियो के बारे में या संगीत अभ्यास के बारे में आपको कोई मुश्किल हो तो आप मुझे कभी भी मेरे मोबाइल नंबर 88791-83901 पर फोन कर सकते हो मैं आपके डाउट्स क्लियर करने की जरूर कोशिश करूंगा